बिहार की 25 बड़ी खबरों को पटना में 228, अररिया में 1, अरवल में 20, औरंगाबाद में 3, बांका में 3, बेगो सराय में 89, भागलपूर में 78, भोजपूर में 33, बकसर में 1, दर्भंगा में 3, गया में 65, गोपाल गंज में 22, जमुई में 28, जहनबाद में 17, कैमूर में 18, कटिहार में 28, खगरिया में 9, क बहुतास में 51, सहरसा में 11, समस्तिपूर में 29, सारन में 8, शेखपूरा में 5, शिवहर में 4, सीतामडी में 6, सिवान में 50, सुपॉल में 3, वैश्वाली में 6 मामले सामने आए हैं दूसरी तरफ इसे ठीक होने वालों की संख्या में भी लगातार बहुतरी देखी जारी है मिली जानकारी के नुसार बिहार में COVID-19 से अब तक कुल मिलाकर 12,364 मरीज ठीक हो गए हैं वहीं अब तक ऐसे 134 लोगों की जान जा चुकी है बिहार के सभी जलों को भेजे गए Rapid Antigen Kit बिहार में COVID-19 की जाच मातर आधे घंटे में अब हो जाएगी बिहार के लोगों को अब COVID-19 जाच कराने के लिए 24 से 48 घंटे का इंतजार नहीं करना होगा बलकि सैंपल देने के आधे घंटे बाद ही आसानी से रिपोर्ट आ जाएगी आई सेमार से अनुमती मिलने के बाद बिहार के सभी जलों में वीते दन से Antigen Kit की मदद से जाच शुरू हो रही है जिसके बाद सभी जलों में Rapid Antigen Kit मोहया करवा दी गई है जबकि पटना में जाच शुरू हो चुकी है जिसके लेकर के स्वास्तमंत्री मंगल पांडी ने भी जानकारी दे दी है और कहा है कि बिहार में 44,000 किट महुच चुके हैं जो से सभी जलों को पलप्त करा दिया गया है बाद से निपटने के लिए NDRF की टीम को किया गया तैनात संभावित बाद को ध्यान में रखते वे NDRF की टीम को जगए जगए पर तैनात कर दिया गया है मिली जानकारी के नुसार राज़ानी पटना से 60 बेटा स्थित 9 वी वाहनी NDRF मुख्याले में इस बार बिहार को में बाड को लेकर पूरी तरह तयार है NDRF के कमांडर विजे कुमार सिन्हा ने इस बात की पुष्टे की है साथ ये भी बताये कि सोलर टीम को संभावित बाड को दियान में रखते वे बिहार राज़ु के अलग-अलग जुलो में तैनात कर दिया गया है इतना ही नहीं उन्होंने यह भी बताया है कि बिहार राज़ु आपदा प्रबंदन विभाग की मांग और NDRF नई दिल्ली की सहमती से नौवी वाहिनी NDRF की फुल बारह टीमों को भी बिहार राज़ु के कई जोलों के लिए रिजर्व में रखा गया है बिहार में COVID-19 के कहर के बीच पटना इम्स में शुरू हुआ वैक्सिन का ट्रायल बिहार में COVID-19 से बेकाब हो रहे खबर के बीच एक अच्छी खबर सामने आई है बीते दिन से पटना के एम्स में COVID-19 के वैक्सिन के ट्रायल की प्रक्रियाश शुरू कर दी गई है जिसके बाद पहले सभी लोगों का medical check-up किया जाएगा उसके बाद guideline के अनुसार report पर positive आने के बाद उन पर वैक्सिन का पहला dose दिया गया है वैक्सिन के पहले dose के बाद दूसरा dose 14 दिन के बाद दिया जाएगा जिसके बाद डॉक्टरों के टीम ने उन्हें निगरानी में रखा है बकरीद की नमाज भी सभी लोगों से घर में ही पढ़ने की अपिर की गई है मिली जानकारी के नुसार बंद में बकरीद की नमाज सामोहिक तौर पर अदा करने की अजाज़त नहीं होगी पटना की गांधी मैदान में इस बार बकरीद की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी आपकी जानकारी के लिए आपको पता दे 31 जुलाई या फिर 1 अगस्त को बकरीद मनाई जानी है 21 जुलाई को चांद आने के बाद ही ये पता चलेगा की बकरीद की असल तारी क्या होनी है बिहार में 7 प्राइवेट ट्रेनों के परिचालन की शुरू हुई तैयारी भारती रेल्वे ने देश भर के 109 रूटों पर नीजी ट्रेन चलाने का फैसला सुनाय था जिसकी तैयारी जोर शोर से की जा रही है बिहार में 7 प्राइवेट ट्रेनों को चलाने की तैयारी जा रही है जबकि सबसे ज़ाद मुंबई में 17 दिल्ली में 16 नीजी ट्रेन चलाने पर विचार विमर्श किया जा रहा है मिली जानकारी के नुसार बिहार के जिन शेहरों में नीजी ट्रेन चलाने का फैसला लिया गया है उन शेहरों में अलग-अलग जगों पर उतनी ही ट्रेन वापस भी आएंगी नीजी सेक्टर के जरीए ट्रेन परेचालन के शुरूआत अगले साल होनी है जिसके लिए रेल मंत्रवाले ने पूरी तयारी कर ली है बिजली बिल में इस महीने मिलेगी राहत बिजली बिल की राशी काफी बढ़ गई है जिसके बाद बिजली बिल में पेनल्टी के रूप में ली गई राशी को आए बिजली की राशी से कम कर दिया जाएगा जदियुनेता अजया लोक और शैलेश खुबार आए कोवर्ट 19 की संक्रमने में COVID-19 धीरे-धीरे करके आम नागरिकों के साथ-साथ राजनीती में भी अपने पैर पसार रहा है इसी क्रम में बीते दिन जद्यूनेता अजय आलोग COVID-19 के संक्रमन में आ गये हैं उनके परिवार के तीन लोग भी इसकी चपेट में आ गये हैं जिसकी जानकारी उन्होंने खुद ट्वीट करके दी है वही दूशरी तरफ नितीश क्याबिनेट के एक और मंत्री को भी COVID-19 संक्रमन पाए गये हैं नेपाल की तराई वाले अलाकों में लगातार होरी बारिश के बाद नदिया उफवान पर पहुँच गई है उतर बिहार की ज्यादतर नदिया अब लाल निशान के उपर पहुँच गई है वालमी की नगर सिद गंडग बरात से लगभग तीन लाक की उसे एक पानी डिस्चार्ज किया गया है बिहार में जो नदिया लाल निशान के उपर बह रही है उसमें अररिया जिले के अंदर परमान नदी लाल निशान के लगवट 53 सेंटीमीटर उपर बह रही है जिसके बाद बिहार के कई जिलों में बाढ़ की संभावना काफी ज्यादा बढ़ गई है बिहार के कई जिलों मे में विधान सभाब रभारी और प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्ष की संयुक्त बैठक पर बैठक 16 जुलाई को आयोजित करवाई गई है पार्टी के राष्ट्रे महासचिव रामचंदर प्रसाद के अध्यक्षता में बैठक आयोजित करवाई गया है इसके बाद बैठक की तीन पारियों में करवाई जाने की बात कही गई है प्रतम पाली सुबह 10 बजे से 11 बजे तक होनी है जिसके बाद पस्चम चंपारन, पूर्वी चंपारन, सीता मढ़ी, मधुबनी, दर्भंगा, मुजफर पुर, वैशाली, गोपाल गन, सिवान जुला के पतादिकारी भाग लेंगे, वहीं दूसरी पाली साड़ी 11 से 12 बजे तक के बीच में होगी, साथी तीसरी पाली एक बजे से लेकर दो बजे तक आयोजित करवाई जाएगी सीबियसी के तरफ से जारी किया गया बारहवी का परिणाम, सीबियसी ने सोंबार को बारहवी के रिजल्ट की घोशना कर दी गई है, बिहार में चात्रो का परफॉर्मेंस इस बार सराहनी है रहा है, महीं पतना जोन ने एक बार फिर से निदाश किया है, पतना जोन के सीब का परफॉर्मेंस बेहदी सराहनी देखने को मिला है के इंड्रे विद्याले शेखपुरा के सौ फीस दी चात्र को सफलता हासिल हुई है साइंस्ट्री में हर्ष कुमार को 96 फीस दी अंक आई है तो वहीं ईशा देव को 95.8 फीस दी और 30 पर आनन प्रकाश को 95.2 फीस दी अंक का मुद्दा उठाए जुला असोसियेशन के इस बैठक के चेर्मेन मनोन केगे प्रेम रंजन पटेल ने कहा है कि बीसी ये के अध्यक्ष राकेश कुमार तिवारी गयर सम्मेधानिक तरीके से और तानाश शाह की तरह काम कर रहे है पटेल ने पत्र में लिखा है कि मैं प्रालोसबा के प्रधान महासचिव आनंद माधव ने बिहार में संभावित बाड को देखते वे बिहार सरकार को आडे हाथ हो लिया है जिसकी तहत वह ने कहा कि बिहार हर साल बाड के प्रभाव को देखता है और जहेलता आया है करोरों लोग प्रभावित होते हैं बड़ बिहार में 472 पुलिस वालों का हुआ तबादला, बिहार में कुल मिलाकर 472 पुलिस वालों का तबादला कर दिया गया है विभाग की तरफ से ट्रांसफर की गए सभी अधिकारियों की पूरी सूची जारी कर दी गई है ट्रांसफर के इस लिस्ट में कई सिपाही, इंस्पेक्टर और जमादार का नाम भी शामिल है मेली जानकारी के नुसार जिन अधिकारियों का तबादला किया है वो ऐसे पतादिकारी हैं जो 6 साल पूरे हो जाने के बाद भी अपने पदबर कारे रथ हैं जिसके परिनाम सरूप बिहार में रेल पिलस ने 5 इंस्पेक्टर, 118 जमादार और 349 सिपाहीों का तबादला कर दिया है जिसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है संजे कुमार जहां ने बिहार और नेपाल के कए जिलों में हलकी बारिश होने की जटाई संभावना संजे कुमार जहां ने मौसम वभा के आलोक में उत्तर बिहार और नेपाल में 16 जुलाई तक हलकी तो कहीं मध्यम बारिश होने का पुरवान मानजवारी किया है जिसके तह संजे कुमार जहा ने अपने ट्विटर के माध्यम से एक फोटो भी शेयर की है जिसमें हलकी और मध्यम बारिश वाले इलाके को ग्रीन और ब्लू कलर से दर्शाए गया है इतना ही नहीं उन्होंने अभी बताया है कि बारिश के कारण बढ़ रहे जलसतर को ध्यान में रखते वे डबलू आरडी के अभियनताओं को सतर्क रहने की अपील की गई है बिहारी पहचवान में हवाज बात करेंगे गुर्मीत चौधरी जिनका बिहार से है नाता रामायन सीरिल से घर-घर में अपनी पहचवान बनाने वाले गुर्मीत चौधरी का जन कहीं और नहीं बिहार में ही हुआ था आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे गुरमी चौधरी का जन बिहार के भागलपूर जिले में हुआ था जुसके बाद उन्होंने साल 2008 में रामाएन सीरिल में काम किया था जुसके बाद ही उन्हें घर-घर में पहचवान मिल गई थी गुर्मी चौधरी ने सिर्फ रावायन ही नहीं बरकी पुनरविवा और गीत जैसे सीरिल में भी काम किया है इसके साथ ही गुर्मी चौधरी ने खामोशिया फिल्ब में भी काम किया है बीते दिन से पतना राची, पतना जन्शताब्दी एक्सप्रेस और दानापूर टाटा, टाटा नगर दानापूर एक्सप्रेस नहीं चलाई जा रही है, यह ट्रेन अगले आदेश तक के लिए कैंसिल कर दी गई है, जन्शताब्दी एक्सप्रेस पतना से गया तक चलेगी, जारखन में यह ट्रेन क्यांसिल रहेंगी जिसके बाद पटना से राची और दानापुर से टाटा आने जाने बाले यात्रियों के लिए मुश्किले काफी ज्यादा बढ़ गई है मिली जानकारी के नुसार COVID-19 के बढ़ते संक्टमन को देखते वे यह फैसला लिया गया है बिहार के बकसर जुले में COVID-19 प्रभावितों की संख्या को देखते वे 17 जुलाई तक बढ़ा लॉकडाउन बिहार के बकसर जुले में लगातार COVID-19 प्रभावितों की संख्या बढ़ती जा रही है हालात यही रहे तो स्थिती जुले में काफी ज्यादा खराब हो सकती है जुला प्रसाशन ने संक्रमन को लेकर अपनी चिंता भी जाहिर की है इसके बाद जुला पताधिकारी अमन समीर के आदेश पर बंदी का आदेश 17 जुलाई तक बढ़ा दिया गया है सुचना सहजन संपर्क पताधिकारी कनहिया कुमार ने बताया कि 18 नए लोगों में COVID-19 पाए गया है जिसके बाद ही लोगडाउन की तारीक को बढ़ाने का फैसला लिया गया है पत्र निर्मान मंत्री ने पतना और छप्रा के बीच गंगा नदी पर दो और पुल बनाने की दी स्विकृति दे दी है जिसके तहट आने वाले दिनों में राजे में याताया, सुवधा और ज्यादा सुगब बनाने के लिए मुख्यमंत्री नितीश कुमार की पहल पर ये फैसला लिया गया है मंत्री नंद किशोर यादव ने बताया कि आने वाले दिनों में एक मनेर तो दूसरा देगा में पुल बनने जा रहा है अपने बच्पन से उन्होंने चांद पर जाने के इच्छा जाहिर के थी जिसके बाद उन्होंने चांद पर जा तो नहीं सकते थे मगर वहां पर उन्होंने जमीन खरे दिली है जिसके बाद अब यूएस की एक सोसाइटी लोनर के द्वारा ओन्लाइन च्वान पर जमीन की खरीद बिक्री के बारे में जवानकारी मिली जिसके बाद ही उन्होंने यह जमीन खरी दी है जदियू के वर्चुल रैली को तेजप्रता प्यादव ने उड़ाया मजाक जहां बिहार में विधानसभा चुनाव को टालने की बाद जोर शोर से की जारी है भाहिं दूसरी तरफ भाजपा और जदियू बिहार विधानसभा की तयारियों में जुटके हैं एसी बीच राजट नेता तेजप्रता प्यादव ने सीम नितीश कुमार के होने वाले वर्चुल रैली पर मजाक उड़ाया है जिसके थेत उन्हें प्रेट ट्विटर के माधियन से लिखा कि जनता नहीं आएगी बातों में दर्द देगी इस बार आपके आतों में आगे नितीश कुमार की फोटो लगाई गई है जिसमें दिखा गया है जनता तरस नितीश कुमार वर्चुल रैली में माच पटना एम्स की चौकट पर तरपते मरीजों के वीडियो को तेजस्वी आदव ने किया ट्वीट बिहार में COVID-19 के स्थिती बेलगाम बढ़ती जा रही ह जिसके बाद पटना एम्स की एक वीडियो नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने शेयर की है वीडियो शेयर करके उन्होंने क्याप्शन में लिखा है कि पटना एम्स के फुटपात पर लेटा व्यक्ती COVID-19 पॉजिटिव है सरकार प्रसाशन और अस्पताल कोई नहीं सूपर थर्टी के एक साल पूरे हो गए है गणित प्रतिभा आनंद कुमार पर आधारित यह फिल्म एक साल पहले रिलीज हुई थी फिल्म के मुख्या भीनेता रितिक रोष्ण ने अपनी भूमी का और परफॉर्मेंस के लिए हर और से सरहाना भी बटो रही थी अपने अ प्रतिभंध का मुद्धा उठाया है मिली जौनकारी के नुसार भारत के साथ हाली में हुए दूई पक्षियों वारता में यह मुद्धा उठाये गया है भारत ने पिछले दुनों टिक टॉक समेट उनसार चीनी आप्स पर प्रतिभंध लगा दिया था जिसके बाद मीड पाइल आप्स पर बैन का मुद्धा उठाया है जिसके बाद सरकार की तरफ से जारी किये बायान में कहा गया है कि भारत की राष्ट्रे सुरक्षा के प्रती गलत भावना रखने वाले तत्वों पर प्रतिबंध लगाये जाएगा अंतर राष्ट्रे निवेशकों की कानू पूनी अधिकारों की रक्षा करना भारत का करतव्य है। वनी द्वारा छोड़ी गई विरासत पर चोर्चा कर रहे थे। की कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके नुसार बिहार में COVID-19 के बेलगाम बढ़ते मामलों को देखते हुए संपूर्ण लोकडाउन लगाना चाहिए या नहीं। अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताए। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आपए वीडियो हमारा YouTube पर देख रहे हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकवान दबाना ना भूलें। और अगर आप एवीडियो हमारा Facebook पर देख रहे हिए तो इस वीडियो को लाइक करें और जाधाधा शियर करें। 예